हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है equivalent short circuit test of transformer for temperature rise measurement. सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि जब भी एक TRANSFORMER हम डिज़ाइन करते हैं तो हमें ये जानना बहुत ज़रूरी होता है कि उसके अंदर MAXIMUM TEMPERATURE RISE कितना होने वाला है, और उसी के अकॉर्डिंगली आप TRANSFORMER की प्रोटेक्शन, उसकी इंसुलेशन और उसके कूलिंग मेथड को डिज़ाइन करते हैं। वैसे तो एक थर्मामीटर के द्वारा भी आप TRANSFORMER का TEMPERATURE RISE जान सकते हैं कि TRANSFORMER में कितना हीट प्रोड्यूस हो रहा है या उसका TEMPERATURE कितना पहुँच चुका है। लेकिन जो एक थर्मामीटर होता है वो खाली हमें लोकलाइज TEMPERATURE देता है, जहाँ पे हम थर्मामीटर को एम्प्लॉय करेंगे खाली उस पार्ट का ही वो TEMPERATURE देता है। और जनरली ये पार्ट्स एक्सटर्नल पार्ट होते हैं। TRANSFORMER के अंदर के जो पार्ट्स होते हैं जैसे कि वाइंडिंग है, सबसे ज़्यादा हीट वाइंडिंग में प्रोड्यूस होती है। 95% ऑफ द हीट TRANSFORMER की वाइंडिंग में प्रोड्यूस होती है। तो उन सब की मेज़रमेंट एक थर्मामीटर के द्वारा नहीं की जा सकती। सो एरर में काफ़ी गलतियां होंगी। जो TEMPERATURE RISE हमने थर्मामीटर के थ्रू कैलकुलेट किया है उसमें काफ़ी एरर होगा, तो वो मेथड जो है वो सही नहीं है। इसके लिए हमने EQUIVALENT SHORT CIRCUIT TEST को यूज़ करना है। अब जो प्रिंसिपल है वो ये है कि जैसे जैसे TEMPERATURE बढ़ता है रेजिस्टेंस भी चेंज होती है। सो अगर हम रेजिस्टेंस की चेंज को कैलकुलेट कर पाएँ, मेज़र कर पाएँ, तो हम आसानी से TEMPERATURE RISE को भी मेज़र कर सकते हैं, क्योंकि TEMPERATURE और रेजिस्टेंस आपस में रिलेटेड है। एक जो बहुत बड़ी बात है TRANSFORMER के केस में वो ये है कि TRANSFORMER में सबसे ज़्यादा हीट वाइंडिंग में प्रोड्यूस होती है, और वाइंडिंग में भी हीट सबसे ज़्यादा तब प्रोड्यूस होती है जब वाइंडिंग शॉर्ट सर्किट होती है या जब उसमें शॉर्ट सर्किट फॉल्ट आता है। तो हमें वो TEMPERATURE RISE सबसे मैक्सिमम होने वाला है और वो ही हमें जानना है। सो इस टेस्ट में हम उसी कंडीशन को सिमुलेट करेंगे और जानेंगे कि कितना ज़्यादा TEMPERATURE RISE होने वाला है। ये टेस्ट करने के लिए आपको रेटेड फ्रिक्वेंसी ही देनी है जिस फ्रिक्वेंसी के लिए TRANSFORMER डिज़ाइंड है। कनेक्शंस काफ़ी सिमिलर हैं SHORT CIRCUIT TEST के। आप देखिए इस ड्राइंग में एमीटर सीरीज़ में कनेक्टेड है, वाट मीटर सीरीज़ पैरेलल में कनेक्टेड है, वोल्ट मीटर जो है वो पैरेलल में कनेक्टेड है, सेकेंडरी जो है वो शॉर्टेड है, और प्राइमरी में सबसे लेफ्ट साइड में एक वेरिएबल ऑटो TRANSFORMER दिया है वोल्टेज को वेरी करने के लिए।
Short circuit test में फाइव टू टेन परसेंट जो वोल्टेज होती है, रेटेड वोल्टेज, वो दी जाती है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ पे आप वेरिएक के थ्रू वो वोल्टेज देंगे जब तक कि वाट मीटर Transformer के फुल लोड लॉसेस को ना दिखाए। एक बार आपकी ये कंडीशन आ चुकी है कि वाट मीटर Transformer के फुल लोड लॉसेस को दिखा रहा है, आप वोल्टेज को उसके बाद एडजस्ट नहीं करेंगे और अब वोल्टेज को कंटिन्यूसली ऑन रखना है जब तक कि Transformer के अंदर Temperature Rise स्टडी ना हो जाए, यानी कि उसके अंदर Temperature Rise बंद हो चुका है। ये चेक करने के लिए कि Temperature Rise फर्दर नहीं हो रहा है, आप एक एक्सटर्नल थर्मामीटर यूज़ कर सकते हैं। Temperature Rise स्टडी कब माना जाता है? जब चार घंटे में एक डिग्री सेल्सियस से कम का Temperature Rise होता है। एक बार आपकी स्टडी स्टेट कंडीशन Temperature की अचीव हो चुकी है, आप सप्लाई को ऑफ कर देंगे। अब हम जानते हैं कि R is equal to W S C upon I square S C. यहाँ पे जो आई स्क्वेयर एस सी है या जो शॉर्ट सर्किट करंट है, ये हमें एमीटर के थ्रू मिलेगा और वाट मीटर जो हमें दिखा रहा है, क्योंकि ये कंडीशन शॉर्ट सर्किट है, तो उसको हम डब्ल्यू एस सी से डिनोट करते हैं। अब टेस्ट से पहले जब सप्लाई आपने ऑन करी, उससे पहले आपने एक रेजिस्टेंस लेनी है जो Temperature टी वन यानी कि इनिशियल Temperature पे ली जा रही है। सो, इस फॉर्मूले में टेस्ट स्टार्ट करते ही जो वैल्यूज़ आएंगी उसके द्वारा आप आर टी वन कैलकुलेट कर लेंगे एट Temperature टी वन, यानी कि जो इनिशियल Temperature था, जिसे हम रूम Temperature या एम्बिएंट Temperature कहेंगे, क्योंकि उससे पहले Transformer ऑन नहीं था। तो टी वन आपको मिल चुका है एक नॉर्मल थर्मामीटर से, जो कि रूम Temperature था। उस Temperature पे आपने आर टी वन कैलकुलेट किया इस फार्मूले के थ्रू, टेस्ट को ऑन कर दिया, स्टडी स्टेट कंडीशन Temperature की आपने वेट किया जब आती है, उसके बाद आपने वाट मीटर की रीडिंग ली आफ्टर स्टडी स्टेट कंडीशन और एमीटर की रीडिंग ली और आपने final value of R T two इसी फार्मूले के थ्रू कैलकुलेट कर लिया, यानी कि इनिशियल वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस, क्योंकि ये रेजिस्टेंस जो है वो EQUIVALENT रेजिस्टेंस कही जाएगी क्योंकि ये EQUIVALENT short circuit test है। सो EQUIVALENT रेजिस्टेंस की initial value R T one और EQUIVALENT रेजिस्टेंस की final value R T two आपने अब अब फार्मूले से कैलकुलेट कर ली।
सो टी वन स्टार्ट का Temperature आपके पास है, R T one R T two आपने कैलकुलेट कर ली, और टी टू जो है, जो कि Maximum Temperature transformer का होने वाला है, वो आपको कैलकुलेट करना है। तो उसके लिए ये वाला फॉर्मूला आप यूज़ करेंगे, इसमें R T two, R T one और टी वन, इन तीनों वैल्यूज़ को आप पुट करेंगे, फॉर्मूले को रीअरेंज करेंगे और टी टू कैलकुलेट कर लेंगे। टी टू होने वाला है maximum temperature in the transformer. एक बार आपके पास टी टू आ गया है तो आप T two minus T one करेंगे और ये देगा temperature rise in a transformer. अगर Transformer में शॉर्ट सर्किट होता है तो Maximum Temperature Rise जो Transformer में होने वाला है उसकी वैल्यू आपको T two minus T one से मिल जाएगी। और अगर ये Temperature Rise within limits है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आपको उसको कम करने के लिए कुछ डिज़ाइन में बदल दे, बदलाव करना पड़ेगा, कूलिंग मेथड्स को डिप्लॉय करना पड़ेगा, या हो सकता है आपको डिज़ाइन पूरा का पूरा बदलना पड़े, यानी कि आपका ड्राई टाइप Transformer जो है वो ऑयल इमर्स्ड भी बन सकता है। सो इस वीडियो में आपको अगर कोई भी चीज़ पूछनी है तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखिए। वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। Thank you, thanks for watching, keep learning, keep growing.